हेलो प्यारे विद्यार्थियो मैं कुल दीप सिंग आप लई लेके हाज रहां बारमी जमात खंड तीजा ते उस दे विच्व आपा साहीत रूप पड़ रहे हैं अज पड़ांगे आपा गीत रहे हैं अंतर्मुखी कावत रहें कि अंतरमुखी कवता है कि जदों किसे कॉखिट आपने निजदी स्पाव ut MSL ऑस ने विचार नहीं हो गीतinal जड़ा इस दे विच आपने नेजदी गाल गीती जान्दी है अपने जड़े नीजी वलवले अपने जड़े अनुपाव हुंदे है अपने जड़े विचार हुंदे है अपने पाव हुंदे है उन्ना दी पेशकारी गीत दे विच कीती जान्दी है ता एस लई गीत नू अं अंतरमुखी कवता दे विच रख्या जान्दा है। संगीत पैदा का दे नाल कीता जान्दा है। गीत दी जड़ी विदा है और संगीत पैदा का दे नाल जोड़ा है। वो ते लिखे हैं दा है लिरिक्स। रविंदर ना टेगार दी परिवाशायक। अंतरमुखी कावदे वेच जान्दा है। यह गाल असी पहला कार चुके हां। ते एथे असी गाल का रहे हैं कि बारी तत्ता नूँ। अन बारी तत्ता दी गाल भी एथे आगी। यह ता फिर विरोधा वास हो गया। नहीं विरोधा वास नी होया। अग्ये असी परिवाशा नूँ जदो आपा पूरे करांगे तो उदों हे आर्थ स्पास्ट हो जानगे। गीत विच कवी बारी तत्ता नूँ आपने वेच समेट के पाव जे उसने अनुपाव या विचार, ख्याल, किते बारतों भी लए हन। तो उसनू आपने अनुपाव दे वेच रलाके उस दे वेच समेट के पेश करदा है। सवेदे रांग विच आपने रांग विच रांग दा है ते फिर काव रचना करदा है। ता हे गल्दी जड़ी परिवाशा है ओहो अंतरमुखी काव नुँ होर सपस्ट करदा है। कि याता कवी दे ख्याल या विचार आपने होंदे हन ते जे आपने ना होन उसने कितों बारों लए होन ता फेर वी उसनू आपने रांग वेच रांग के ही पेश करदा है। जड़ी गीट दी रचना है ओहो इस प्रकार दे नाल कारदा है। ता इथे विए हे अंतरमुखी काव ही रहन दा है। ता इहे असी गीट दियां दो प्रिवाशामा पड़ियां। जी ते ते वे इस पास टूंदा है, कि एक ता हे रचना है जड़ी एहे, ती वर वेग दे विच हुंदी है, ते दूजी एहे, सवे दे रांग विच रांग केस नूँ पेश कीता जानदा है, पाव ख्याल कोई चैबारी ही होगे. असी गल करदें गीत दे तत्ता दी, गीत दा जड़ा पहला तत है ओ पाव है, अंधना पाव की है, पाव असी बहुत थामाते पड़िया है, पहला असी शावदार्थ जानदें पाव दे अर्थ हों दे आनग ख्याल, कि साधे मज कोई ख्याल होंदा है, ओ पाव है。 सादे मंच कोई विचार होदा है उविपाव है यह पाव दे आर्थन ताग है गीत दा पहला तातकी है पाव है गीत आत्म निष्ट रुची वना हुंदा है पाव साध्य जड़ी आत्मा दे निस्ता है पाव नू गीत दी आत्मा क्या गया है? इगल अपाव दे विच जरूर याद रखनी है कि जड़े पाव याँ ख्याल हुंदे हैं एही गीत दी आत्मा हुंदे हैं। होने नू गीत दी आत्मा क्या गया? जदों तक साड़े मांदे वेच कोई पाव नी आ हुआ, ख्याल नी आ हुआ, ओधों तक गीत दी रचना ही नहीं हो सकती एसलई पाव नू गीत दी आत्मा क्या गया है? गीत दा जनम ही तिवर पाव दी स्थिती वेच हुंदा है सच्चा गीत सारल खेन मई पाव जीन वसी खेन पाल कहने हाँ ते अंग्रेज हिंदी दे वेच शावदा जन्दा साड़े कोल खशन यानी की समेधी जड़ी बहुत चोटी कड़ी उस दे वेच तिवर मनोवे गांदा सिटा हुंदा है कि सच्चा गीत के में लिखा जन्दा एक तो ओधी पाशा है जड़ी ओस सारल हुंदी है दूजाव खेन में हुंदा है पाव उस दी जड़ी रचना है उस दा बहुता समेधा लमाई नहीं हुंदी हो दे वेच तिवर मनोवे गांदा सिटा हुंदा है गीत एक विशेश मनोदशा वेच लिखा गया हुंदा है जड़ा गीत कार है गीत लिखन वाड़ा उस दी एक विशेश मनोदशा हुंदी है ते उस से दे वेचो हो गीत दी रचना करदा है आपाँ देख देया ना कि सानू कोई गीत बहुता चंगा लगदा है असी उस नू गुणगणों देहां उस दे चंगे लगण दा कारण एही हुंदा है कि जड़ी मनोदशा उस गीत कार दी सी जिस मनोदशा दे वेचा के जड़े मूड दे वेचा के उस गीत कार ने उस गीत लिखा सी उस मूड साड़ा है सानू हो ता चंगा लगदा है पावादी तिवर्ता हुंदी है जड़ी ओ एस विशेश मनुदशादा पहचान चिन हुंदी है एक गीत दा पहला तात पावदी असी गल कीती दूजा तात है साड़े कोले निजता कि इस दे वेच जड़े विचार पेश कीते जान दे हन और निजी हुंदे हन बारी तात गीत वेच दुजा लिपू मिका राह दे हन पाव निजी जड़े तात हन ओ पहली ती जड़े बारी तात हन ओ दुजा लिपाव दूजे था दी स्केंडरी ते प्रेमरी केड़ी होगी फेर अंधरुनी पाव निजी इस नू फेर तो समझिये की कवीदियां जडियां आपनियां कल्प नावा हन, उनना नू हो पहले पदर ते राखके पेश करदा है ते बार दा जिड़ा प्रक्टावा है, बार तो जो उसने ग्रैन करना है, उसनों दूजी थांते रखदा है, उसनों पूमी का दुजैली हुंदी है, एथे जड़ी यहे गाल लिखी हुई है, इस दा पाव यही है, गीत विच कवी अपनी निजी पीडा, अपना दोख सुख खुशी गमी, आशा निराशा, जो अपने मान दियां उसने हैं पाव ना मान, हार्ष विशाद, करुणा, देया, गुसा, गिलानी, अते लज्जा, आदे पाव नूँ सदार्नी करत रूप विच अभिव्यक्त करदा है, सदार्नी करत रूप विच अभिव्यक्त करना, ते दूजी गल है, सदार्नी करत, सदार्नी करत शवद दे आर्थ समिदें सी, सदार्नी करत दे आर्थ की है, सदार्नी करन की है, जदों गीतकार आपनियां पाव नावानू, आपनियां कलप नावानू इस तरह पेश करदा है, कि उसनू सुन वाड़ा जड़ा है, शरूता ओहो आपनियां ही पाव नामा सविकार कर लेंदा है पाव उसने जो गल कई सी उसनों हो आपनी ही कई होई गल लाग दी है ता ये गीत दासदार नी करना है त्या एथे जड़ी पूरी गल सी कि जदों गीत कार आपनी नेजी पीडा आपने दुख आपने करुणा दया आशा निराशा नू पेश कर दा त्य उसनों सुन वणावी उसे रूबिच आपनी ही मनदा है ता ये गीत दासदार नी करन हो जानदा है ओन असी गीत दे तीजे तात दी गल कार दे हां गीता ती जाताता है संखेपता संखेपता तो पाव है कि उस दा अकार है जड़ा हो संखेप होवे अकार छोटा होई इसनू अकार नो असी बहुता खेच या लमका नी सकदे अगर अजेहा कीता जावा तक गीत है जड़ा अकावू बन जुआ ते उदा प्रवाव भी नास्टो जुआ प्रवाव हीन हो जुआ इस कारणा वेग दी परवलता ते गीत दे प्रवाव दी तीखनता लही संखेपता बहुत महत्तपूर्ण है अगर गीत दा असी प्रवाव पौना चोने है उसनू प्रवाव शाली बनोना चोने हा जड़े साड़े वेग हन उसनू असी प्रवाव शाली रूप दे विच पेश करना चोने हा ता गीत दा जड़ा अकार है उबड़ा संखेप होना चाहिदा है अगर ज़ेहा नहीं कीता जाओगा ता जड़े साड़े वेग हन उना दी परवलता है ओहो नस्ट हो जोगी ते गीत दा प्रवाव भी कर जवा इसलिए संखेपता भी इस दा एक जरूरी तात है होना सी गाल कर दे हा संगीत अत्मिकता इस संगीत अत्मिकता दो तरीक्या दे नाल है पहली ता है बारी संगीत अत्मिकता जिसनों असी जोस दे साज हन उना दे नाल मिला के जिदो पेश कीता जानदा है पर एथे असी संगीत अत्मिकता दी जड़ी गाल कर रहे हा ओ ए नहीं है जो बारीत औरते उस दे नाल जो उस दे नाल टोल बाजे या होर हर्मोनियम जो बजा के संगीत पेश कीता जानदा है ओ गल नहीं है यह है जरूर पर एहे दूजे पतर दी गल है संगीत आत्मिकता उस घीत दे विच्चों ही पेश होनी चाहिए दिया है विच्चों पेश जड़ा प्रवाव है, करजन दा है, संगीत आत्मिक्ता करजन दी है एसे लिए उधे गीदकार नहीं देखना हुनदा है कि केडे शवद दी वारतों कीती जानी चाहिदी है वर्ना दा जोड देखना हुन दा है उसने अक्रां दा तुका पाव केड़ा अखर उथे टोकदा है केड़ा अखर नई टोकदा ते सुरस मानता द्वारा ही संगीत आत्मिक्ता दा अदार है जड़े असी संगीत दी गाल कर रहे हां ओ संगीत नू किन्ना वी बेसुरा बंदा गावे एहे सारे उस दे विच गोण होन दे कारने जड़ी कोमल शब्दा दी वरतों सुचजी शब् ता फेर भी उस दे विच एक आपने आप जड़ा संगीत पैदा होनदा है ओ संगीत आत्मिक्ता दी असी गाल कर रहे हां ते ए संगीत आत्मिक्ता है जड़ी उहों गीत नू गुर्धी विच मिली होई है ये गालवी असी त्यां दे विच रखनी है संगीत शावद वेच ची होन्दा है, बारी संगीत नालों आंत्रीक संगीत वाद महत्पूर्ण है, बारी संगीत जरूरीत है, जड़ा उसनों बारों संगीत देखके पेशकीता जन्दा है, पर उस दे नालों जड़ा अंदरला संगीत, अंदरला संगीत का दे नाल पेशकीता जन्दा है, एक तात स्ञट दि कित्थे वर्तों करनी है एस दे नाल्वी संगीत पैदा हुझ दधा है वर्नादा जोड के में रखना है सुरांदी समानता के में रखनी है यह वर्जम फुछ लाटों के भाघ करना है उनासी कल करत है यहाओ पावए अदी गीत देवेच कोई एक पाव पेशकीता जन्दा है कोई एक पाव दी पेशकारी गीत देवेच हुंदी है हुण ओस देवेच जे एक पाव नू छाड़के होर दूजा पाव पेशकीता जावे ता पाव दी एकता है जड़ी हो खंडित हो जुगी पाव गीत है जड़ी ओहो छोटे अकार्दी रचना है ते उस दे वेचे कोई एक पाव ही पेश कीता जा सकता है दूजे पाव नूँ उथे पेश करना संभव नहीं हुंदा अगर अजेह कीता जाओ ता जिड़ा दूजा पाव है पहले पाव नूँ खंडित कर दुआ ते आपना प्रवा भी नहीं बना पाव हुआ गीत कार आपने गीत वेच एक विशेश पाव सेरजदा है इको ही पाव इस पाव दे प्रवाव हेठ पाठग या स्रोता कोड किसे होर पाव ना नूँ विचारन दा मौका ही नहीं मिलदा एककी पाव नूँ हो जान सकता है जदो असी गीत नूँ एक के जदो गीत नूँ एक सवेपूर्ण रचना के निया सवेपूर्ण रचना दा मतलव है कि जेडा पाव गीत कार ने छोया है ओस दा ही ओना विकास कर दन दा है कि ओहो आपने आप दे वेच पूर्ण हो जान दा है ता गीत दे वेच एको ही पाव दी जड़ी पेशकरिया संभव है पाव गीत विच पावेक्ता बनी रणी चाई दी है एक होर जरूरी तात है गीद्धा शेमा तात है सैज अंतर प्रेर्णा ते स्वाविक प्रक्टा होन गीद्धी रचना लई अंतर प्रेर्णा ते हारदिक्ता दा मूल रूप विच फुटना जरूरी है पहला ता है सैज अंतर प्रेर्णा आपने अंतर तों ही प्रेर्णा होवे किसे दूजे द्वारा प्रेर्णा ना दित्ती गई होवे आपने आप प्रेरित होवे ते ओहो प्रेर्णा है जीडि सैज रूप दे विच होनी चाई दी है पाव कोई उस दे लई विशेश यतन ना कीते गए हों उस दे विच विशेश यतना दी लोड़ना होवे ते ओ सैज रूप दे विच होवे ते एहे मूल रूप विच फुटना जरूरी है पाव आपने अंदरों प्रेरित होके उस से रूप दे विच उनना दा प्रगटा होजे फेर ही गीत दी रचना है जडियों हो स गीत दी गूत जरूरी है गीत विच्त वी सिधी दी शैज अभिव्यक्ति द्वारा ही पाठक सुरーニते दे मानुशून दी समरतथा रख दे हन एत्तों ही कभी दी खुशलता दा प्रमान मिलता है स्वाविकता गीत दा जरूरी तत है पाव एहे जड़ी प्रेरना है इसनू स्वाविक रूप दे विच प्रगटाव कीता जावे ते इस दे विच कोई वाद्दू यतन ना जोड़े जान। सुवाव एकता गीदा जुरूरी ताता है इस दी काट विच गीदा प्रवाव खंडित हो जान्दा है ते गीदे लोडिन दे पाव वेगनू सिर्जन विच सफलता प्राप्त नहीं कर सकदा। उस गीत दी बनावट के हुजी है शैली की हुदी है शैली जिनू अंग्रेजी दे विच स्टाइल कैलन्द है ते शैली तो पाव हो गया लेखन दा टांग या इनू आपकेली जे पेशकारी दा टांग उस दी पेशकारी केड़े तरीके दिनाल कीती जानी है यह हुगी शै विचा तो पाव हो गया कि उस दे विच किस परकार दे विचार है जड़े ओहो पेश कीते जा सकते हन किस परकार दे विचार ता सब तो पहला आपनी किताब दे विचारां दे बारे दस्या है विशे दे बारे दस्या है कि गीत दे विच केड़े केड़े विशे लए जा सकते चोटी तो चोटी चीज तो कवी दे मान वेच गंबीर पाव उतेजित हो सकते हैं अगर विशावास्तू दी गाल करिये ता किसे भी विशे ते गीत है जड़ा लिखया जा सकता है इही विशे दी गाल होगी और दूजी गाल कर दे हां सरचना दी कि उस दी गीत दी बनावट के हो जी हुँदी है बनावट है जड़ी उस दे विच एक ता ते इकागरता होनी जरूरी है असी इस तो पहला पाव दी गल करके है टे सी ना कि पाव है जड़ा ओहो एक जड़ा उस दे विच पेश कीता जानदा है उस दी एकता बनी रहनी चाहिए दी है ते ओहो एकता कदों बनी रहोगी जदों एकको ही पाव पेश कीता जाओगा होर उस दे पाव विच नहीं जोडे जाणगे, एक ता ते एक गरता जरूरी लच्चने, ए है, बनावट दी गल कर र ROM, ऐसी स्रंचना दी गल कर र ROM, ता कर स्रंचना दे विच की आ गया, को तोटो यख एक बड़ी गल called, ओ यह है कि इसदी आंत्रीक विकास होना चाहिदा है आंत्रीक विकास तो मतलब है कि इस दे विच एक विशेश तरह दी सुन्दरता नू जनम दिन है केड़ी वस्था आंत्रीक वस्था कि में जदो शारव्द संगीत नू लैदे प्रकुरां, जोड़ कवी विशेश कोमलता अतेमदुरता दी सिर्जना करदा है ते ते अन्त्रीक विकास होग्य कि जड़ासा पाव शुरूात दे पेश्कीता गया उस दी जगितधा अंत्रीक विकास हो गया ते सरंचना दे रूप तो इहे इस दी दूजी विशेशता होगी तीवर पावनावादा वेग जदो तार्दी ले ते शावद संगीत नाल हुंदा है ता इस नाल गीत विच अलोकिक अनांद पैदा करन दी समरथा जांदी है ते एही कारना की गीत सदा ही मान अते पावनानू टोंबदा है जदो ए सारिया चीजा पाव उस दे विच एक वधिया विशा चुन ले जांदा है उस दी एक विशेश बनावट बना ले जांदी है ते उसनू गीत कार आपनी विशेश शहली दे रही आपने टांग दे नाल ता उस दे विच अनांद पैदा करन दी समरत्था जांदी है ते साड़े माननू भी अनांदित करदा है तासी गीत दी परिवाशा बड़ी गीत दे तत्ता दे बारे जानेया आपने मिलांगे किसे नमे अध्यान बिंदू दे नाल ओदों तक लिए आप सवी द्यार्थिया झानू सास्रीका